स्वास्त मानों की पहली आवश्यक्ता भले ही हो मगर ये विभाग पूरी तरह उदासिंता की भेट जड़ चुका है केंद्र और प्रदेश सरकार के पूर्चोर प्रयासों के बावजूद विभागी जिम्मदारों की सिखलता के कारण जन समाने को इस विभाग से कोई सहुलियत नहीं मिल पा रही है परिणाम ये है कि ग्राम जोला चाप डाक्टरों से महगा इलाज कराने को मजबूर है कि अलाज करा रही है वहीं पर आपको बता दे कि कोराओं तैसील अंतरगत इस्तित प्रात्मिक स्वास्त केंद्रे केडवर विकास खंड मांडा में इन दिनों इन ही हालातों से गुजर रहा है केडवर गाओं के अगल बगल के गाओं के रहने वालों का कहना है कि इस प्रात्मिक स्वास्त केंद्र पर नियुक्ति डॉक्तर पांच-छे महिने से अस्पताल में नहीं आते हैं उनके ना आने के कारण ये केंद्र महज एक चपरासी के भरोसे चल रहा है ये है सामदाइक स्वास्त्र केंद्र किनवर यहां की स्थिती ये देखिए साब सफाई की मामले में और यहां पर ये गेट दर्वाजा देखिए दर्वाजा किस्थिती क्या है दीमक लगे हुए है ये दर्वाजे किस्थिती ये ताला लगा है ये देखिए ये देख रहे हैं ये गेट है दर्वाजा इस कंडिशन में ये पूरा दीमक लगे हुए है इसमें देख रहा हैं यह पूड़ी तरह से जरजर अवस्थाम पड़ा हुआ है यह है किनवर का सामदा इक्स्वास केंडर यहां पर आप देख करते हैं यहां पर यह देखिए यह न लग यहां पर सभी दर्शाद देख सकते हैं कि यह क्या है यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए एब बिल्ड़ है एवाब हाई एवाब हाई ए रा ए वाई ये बातुम इस प्रकार 2006 में प्रात्मिक स्वातकेंद के लोकारपन के बावजूद छेतरी जन्मानुस को इसका लाप बिलकुल नहीं मिल पा रहा है ग्रामीडों न जिला प्रसासन से मामले की जाच कर उचित कारवाई करते हुए प्रात्मिक स्वातकेंदर का संचालन अतिशिकरे करने की मांग की है